स्टार प्लस का मोस्ट पापुलर सीरियल ये रिस्ता क्या कहलाता है तो आप सभी देखी रहे होंगे जिसमें आपको अभिनेत्री प्रनाली राठोर नजर आ रही है जो इस सीरियल में अक्छरा गोइंका की किरदार को निभा रही है जिसमें इनकी एक्टिंग और इनकी अद और सिस्टर कौन हैं क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं अगर आप इनकी रियल लाइप मदर और सिस्टर से रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे पर उससे पहले आप अपनी अभिनेत्री प्रनाली राठोर के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले यह रिष्टा क्या कहलाता है सीरियल में अभिनेत्री प्रनाली राठोर अक्षरा के किर्दार को निभा रही हैं जिनका जन 15 अक्टूबर 1999 को महराष्टर के मुंबई में हुआ था जिसके चलते इन्होंने अपनी पढ़ाय लिखाए वहीं से कंप्ल काफी जादा पसंद किया था जिसके बाद इन्हें कई सीरियल में काम करने का मौका मिला जैसे क्यों उठे दिल छोराए जात न पूछो प्रेम की और बैरिस्टर बाबू जिनमें काम करके आज अभिनेत्री प्रनाली राठोर किसी पहचान की मौहताज नहीं है वहीं आपक किया कहलाता है सीरियल में अक्चरा गोइंका की किरदार को निभा कर दर्सकों से खूब हुआ हुआ ही लोट रही है तेकिन अगर बात करें इनकी रियल लाइक मदर एंड सेस्टर के बारे में तो इनकी मदर का नाम सीलर आठोर है जो की प्रोफेशन से हाउस वाइफ है और अपने घर पर रहकर अपनी फैमिली को काफी अच्छे से संभालती है और आपको बता दे ये अपनी बेटी प्रनाली से बेहत प्यार करती है और इनकी बेटी प्रनाली भी अपनी मम्मी के काफी क्लोज है और उनके साथ काफी अच्छा बांड सेयर करती है जैसा कि आप इन इन तस्वीरों में भी साफ देख पा रहे हैं प्रनाली राठोर के मदर के बाद बात करते हैं इनकी सिस्टर के बारे में तो आपको बता दे इनकी सिस्टर का नाम रूची राठोर है जो कि प्रफेशन से इंजीनियर है और अपनी फिल्ड में काफी कामियाब भी हो चुकी है वहीं आपको बता दे, दोनों बेहनों के बीच काफी ज़्यादा प्यार और काफी अच्छा बॉंड देखने को मिलता है और दोनों एक दूसरे के साथ काफी ज़्यादा टाइम स्पेंड करती हैं और इन दोनों बेहनों को देखकर लगता ही नहीं है कि दोनों बेहन हैं बलकि दोनों बेस्ट फ्रेंड की तरह रहती हैं जिसका अंदाजा आप इन तस्वीरों से भी साफ तोर पर लगा सकते हैं तो दोस्तों आप अभी ने त्रे प्रनाली राठोर की रियल लाइफ मदर और सिस्टर के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही टीवी जगत से जुरी ऐसे ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले